नमस्कार योपी मिस्रा का इंसाइट जार्खन की ओर से जोहर इंगे योपी मिस्रा इंसाइट जार्खन पस्टा कौन पहले तो यहाँ 27 एगारह लिखा हुआ है इसके लिए माफिय माग रहा हूँ यह 27 बारह है और मैं उस दिन का इसलिए बता रहा था कि बहुत रिक्वेस्ट सहर से और बाहर से भी आ गया कि छे ग्रहों का योग होने जा रहा है उस पर कुछ नहीं बता रहे हैं और हम लोग को लंबी प्लानिंग करनी पड़ती है इसे में बड़ा दिन का छुटी हो रहा है इस सारी बात तो उसके बार में थोड़ा डीटेल बता दीजे तो हम लोग अपनी छुटियों के साथ और भी सारे प्लानिंग कर सकेंगे हलाकि कुछ ऐसी बात नहीं है लेकिन फिर भी लोग का नुरोथ था तो हमको करना पड़ा और एक गारा चुकी अब यह नोहंबर चल रहा है बाई मिस्टेक लिखा गया अच्छली यह 27 कभी नहीं है अच्छली इस होल थिंग इस फ्रॉम पचीस बारा टो उंतिस बारा इस टोटल पिर इस बारा इस तोटल पिर इस बाट पिर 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 ठेक नहीं है जिनको नक्षत्र सिदान से सूट करेगा तो सूट करेगा ही लिकिन इसमें दिक्कत यह है कि इसी में 26 तारी को 26 बारह को सूर्ज गरहन भी पढ़ रहा है तो तेन फैक्टर हो गया छे गरहों का संजोग अमवश्या और सूर्ज गरहन तीन तीन फैक्टर एक साथ आ गया है तो जिनको भी खगोल शास्त्र का थोड़ा भी ज्यान होगा उनके लिए तो चिंता का भी सह है जरूर चिंता करेंगे कि कुछ तो है देखे उने सो सिक्स्टी वन ही है उसके आज पास में अस्टक गरही लगा हुआ था आट गरहें एक साथ हो गए थे अस्टक गरही और लोग बहुत परिशान थे और पेपर और अख्वार और डॉक्टर संपूर्णा नंद जो कभी ग्रहमंत्रे भीवा करते थे उनके भी थे बड़े विद्वान थे जो तिसके जैसे आज कल जोसी साहिब है बीजे पी के विद्वान आपनी है तो इस्ति थी तो यहां तो छे गरह के ही बात आ रही है सुर्फ हुआ क्या है कि इस लगन को ये दो गरह और इफेक्ट कर रहे है इस लगन को मंगल भी इफेक्ट कर रहे है और सुक्र भी इफेक्ट कर रहे है दो पकर्टारी योग या पाप कर्टारी योग जो पुली यह मिश्ट योग जो बोली लेकिन लगन को तो प्रुवाभवित कर रहे है लगन के एक और इसल कर तो सच पूछे तो यह शडग रही सट ग्रही योग नहीं बन रहा है। सही माने में यह है। जब ग्रहन होगा उस में यह मूझन लक्षटरय रहेगा। एक ग्रहन जो लगेगा 26 तारिकों ग्रहन है 27 तारिक हमने लिखा है न इसको रेंज हमने बता है न थोड़ा इसको पहले कर दीजे 25 12 टू 29 कर दीजे तो इसमें लगन को धनु को धनु लगन पर असर आठ ग्रहों का प्रभाव है छे ग्रह तो साथ महीं है साथमा मंगल और आठमा सुक्र इनका भी प्रभाव पड़ रहा है तो जनरली जब राहू केतु के एकसिस के हिसाब से बनता है तो इसको हम लोग बहुत शुब नहीं मानते हैं तो सच पूछे तो राहू की सब्तम द्रिश्टी पढ़ी जाती है इसमें धनू द्हनू अप्ट नग्यरोज पोईशना है धनू द्हनू लंगन या धनुरासी यह डिंजर चुन में आ गया और नक्षत्र है केतु का, मूल नक्षत्र मूल नक्षत्र है केतु का तो कोई ग्रह जिस नक्षत्र पर रहता है तो उस नक्षत्र के ओनर को भी वो ग्रह प्रभाब करता है दसा अंतर दसा बोलने में इस सब बहुत सुक्ष रूप से देखी जाती है तो इस मूल नक्षत्र जो केतु का नक्षत्र है इसी में ग्रहन भी लग रहा है इसी में लगभग अमावश्या भी लग रहा है आसपास नहीं है सब अब जिनके कुल्ड़ी में पहले से केतु है धनुरासी का उनके लिए तो ये केतु डबल हो गया केतु यहाँ पर है जिनका पहले से केतु है या जिनके धनुरासी में पहले से एक दो पापग्र है पापग्र बैड धनू के घर में पहले से जदी कोई पापग्र है, मंगल है, केतु है, सनी है, सूरज है, इवन गुरु है गुरु पापग्र हो या ना हो, गुरु है, तब भी उनके लिए थोड़ा सा डेंजर जो उनका जो प्रभाब है, वो थोड़ा बढ़ जाएगा मेरी बात कुमाल लिए, मत सोची कि गुरु अपने उसको निटलाइस करने जा रहा है मैं पहले से बोल चुका हूँ कि गुरु हाट वेरी बिग, बहुत जादा उनका गुरुत्वा कर्शन है सारे अब इतने ग्राही कठे हो गया है यहाँ पर, तो एक चीज़ जा लिजे कि ये तुलारासी ये स्टॉंगेस्ट हो गए तुलारासी सबसे बल्वान तुलारासी हो गई और उससे कम बल्वान कन्यारासी हो गई सेकेंड पोजिशन में आए कुछ सिधान्त है जो तुसके गणित वाले सिधान्त है तो जिन तुलारासी वालों के लिए जिनका रासी तुला है या जिनका लगन तुला है उनके लिए तो क्या अमवश्या और क्या ग्रहन और क्या यह सब उल्टा पुल्टा चीज सब टॉप क्लास जाएगा The best, you are the winner, you are the gainer, you are the successful one और यह तमासा देखे कि जारखन की बाद बोला हूँ जारखन में 23 तारीक को रिजल्ट आना है 23 दिसंबर को और मैं बोल रहा हूँ 25 बारा से 29 बारा थोड़ा सा गड़बड है तो 23 बारा को जो जारखन में रिजल्ट निकलेगा तो सरकार फॉर्मेशन होने में इतना छंजट होगा और इस तरह की बातें इधर उधर होने लगे कि महराश्ट अलिश्टि आ सकती है और दुर्भागिवस महराश्ट में जो सासन का डूर समाला जा रहा है उसमें सुर्जास्त हो रहा है जिल्नों उगों नहीं यह डिसाइड किया मैं पॉलिटिकल चत्र की बात नहीं बोल रहा हूं कि कुम पुर श्टोलिटलिगल बात पोल्राओ यह थो थो रूर्णी अवरस मॉर्णी so this is evening so it is a midnight a midnight a midday this is a midday and and suraj is government Sun is government Sun represents government to a place is my May ति ओधर रहे हो जदी कि ऐसे चलेंगे क्लाइक यह यह सरक्ल बनने जा रहा है तो क्या पॉजिशन है सूरज जदी यहां पर आ जाते हैं मारकेस हो जाते हैं यहां आ जाते हैं सूरज तो मृत्यू के घर में आ गए सूरज माने सरकार तो इस्थित्य तो डामा डोल रहेगी और संभवत यह लगन तीन का है हमने पूरा गणित नहीं किया है छे चालिस में साइद लिया जा रहा है ओत तो संभवत तर तीन है तो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस एगारह बारह एक दो तो बुद्ध यहाँ पर जरूर है लगन पर बुद्ध की दृष्टी पड़ रही है और सूरज यहाँ नहीं है लेकिन संध्या के कारण इस्थिती हो सकती है कि सूरज यहाँ हो यहाँ हो दोनों में से कोई एक जगा सूरज होंगे लेकिन सूरज की इस्थिती सही माने में अभी जो सूरज है नंबर की बात बोला हूँ मैं 28 सनिवार 28 तारिक को 28 दिसंबर नहीं है 28 नहुंबर 28 नहुंबर को सूरज है आठ में तो सूरज तो यहाँ है भाई सूरज यहाँ पर है और यह है परसनेल्टी राज का सक्ती और यह है राजा जो सपत ग्रहन लेंगे और राजा बनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छे यह छटा घर है सत्रू बाधा तो यह जो सूरज है यह रात्री जोन में चले आए अंधकार जोन में चले आए तो सरकार में तो थोड़ा संक्ट बना रहेगा यह पार कर पाएगा लक्षमन रेखा या नहीं यह तो संदे है लक्षमन रेखा जो इनलों का होता है चुने हुए विधायकों का वो सिमा यह पार कर पाएंगे इसमें थोड़ा संदे है और यही इस्थितिय आगे आ रही है दिसंबर में तो यही सित्य और कठिन हो जा रही है यहां नौ नमबर में सनी है, केतु है, गुरु है हो सकता है सिर्फ यह कम्बिनेशन देख करके सिर्फ यही कम्बिनेशन देख करके उन्होंने लिसाइट क्या होगा, I don't know what he saw what was his motive करन की चंद्रवा भी यही पर है आठ नमबर का चंद्रवा नीच का होता है सूरज यहां पर है, अंधेरे में आ गए चंद्रवा भी नीच हो गए, निगेटिव हो गए तो राजा का सुक मंत्री मंडल का सुक यह निगेटिव हो गया कितना? 100% और 7, 8, 9 यह भाग्य भी यह भी इसलिए मैंने खहा कि इस्थिति आकास की अच्छी नहीं है आकास की इस्थिति उतनी अच्छी नहीं है जिसके कारण कुछ लोगों ने जो बुद्धिवान लोगों ने बहुत सारे प्रसन पूचे थे और मैं जिस रूप से डिस्क्राइब किये जा रहा था जो हमारा काम था उसको छोड़ करके हमको इस प्रडिक्शन के लिए आना पड़ा ओर बात स Rak ranked और बात से ही भी है जिससे बड़े दिन की चुटी होने वाली है तो मेरे घर में भी उँड़े प्र Shanghai 국민 करननेई यह दो यह upon मत जब परिवार के साथ रहो मुस्टली आइविल रिकोमेंड आइविल रिक्वेस्ट इस चार दिन बुरे हैं तीन फैक्टर से ग्रह लग रहा है और है सही में आठ ग्रहों का प्रभाव है लगन पर धनुरासी में तो जो भी केतु के तीन नक्षत में जिनका जन्म हुआ है केतु के तीन नक्षत में जिनका जन्म हुआ है जैसे अश्वनी मगा एक दो तीन और मूल और नक्षत्रों में मूल को सबसे कठिन माना गया है इसको बोलते हैं एंसेस्टर्स पितर पितर लोग में जो हमारे पितर रहते हैं पिता जी जिन सरगवासी हो गया है बाबा पर बाबा और भी जो लोग हमारे गुजर चुके हैं यह सब मूल को इंडिकेट करता है अब यह ग्रहन इसी में लग रहा है यह पर ग्रहन लग रहा है अब ग्रहन चुकी इसी में लग रहा है तो दे केतु इस बिंग इफेक्टेड केतु इफेक्ट हो जा रहा है और धनु रासी में लग रहा है तो धनु रासी वाले अपने हो गया है धनु रासी वाले के लिए यह बहुत खराब है धनु लगन वाले जो है लगन जिनका धनु है उनके लिए भी यह पीरेट खराब है तो रासी वाले के लिए जिदी यह 100% खराब है तो लगन वाले के लिए 20% खराब है लेकिन खराब है इह बात जान लेए खराब तो है ठीक है जिसमें गरहन आएगा बताओंगा लेकिन चुकितीन संजूग ऐसे बन रहे हैं तो लोग ब्याकुल है कि मैं क्या करूँ प्लैनिंग करूँ बाहर जाओ यह ना जाओ प्लेन से जाओ यह रोड से जो लोग सही में इस्टोलाजी पर विस्वास करते हैं और धार्मिक चीज़ों अनुस्ठानों में विस्वास रखते हैं वो जरूर बहुत सारे चीज़ पोछना चाहते हैं जानना चाहते हैं और जिनको कहीं किसी पर विस्वास नहीं है तो मून दहूं आख कतहूं कचुनाह आग बंद कर लीजे तो कुछ भी नहीं है कहीं अ रक्षित उतिष्थती देव अरक्षितम जिसका कोई सहरा नहीं है उसके सहरा भगवान तो ज्ञान भैभी देता है आप एस्ट्रोलजर है एस्ट्रोलजी जानते हैं इतिती नक्षत्र के बारे में जानते हैं तो भैभीत है लेकिन जिनको इसके बिसे में कोई ज्ञानी नहीं है जो नास्तिक ही है पुरा उनको तो भै नहीं लगेगा लेकिन वो देविल बी ट्रै में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मैं कभी कभी लोगों को बताता हूँ कि जब घर में लगातार बहुत मुर्त्यू या आपके ब्लड रिलेशन में बहुत सारी मुर्त्यू होने लगें, ब्लड रिलेशन को मतलब हुआ आपके पिता जी, पिता जी के भाई, उनके वाल बचे, पिता जी के बहन, बुआ जी, उनके वाल बचे, बाबा, ग्रैंड फादर, उनके भाई और इस पूरे क्लैन के भीतर में जदी मृत्यू दुखद मृत्यू होने लगे, नॉर्मल मृत् होती है, दुखद भी होती है, इसलिए दीपावली के एक दिन पहले, जम महराज की पूजा की जाती है, जम देवता की पूजा की जाती है, उनके लिए एक दीपक अलग से निकाला जाता है, दिवाली के एक दिन पहले, जम दियरी निकाली जाती है, बहुत जगे ये एक दिन पहले और नियम यह है कि जो सबसे ब्रद्धा आद्मी है जैसे मैं अपने घर में ब्रद्धा हूँ लेकिन जब मैं जवान था युवा था तभी मैं यह पूजा करता था कुछ करना नहीं है एक दीपक संध्या को संध्या मुख में ट्विलाइट्स जब सुरज जूबने को जा रहे हैं या जूब गय है थोड़ी सी आभा निकल रही है फिर भी उस समय दक्षन दिसा मोग करके नीचे थोड़ा जमीन में पानी डाल दीजे या गोवर है तो गोवर स्पोज दीजे एक दीपक वहाँ पर चला दीजे और उस जो लौ है ध्यान कीजे कि ये दीपक जो जलाए है जोती है ये जोती के सामने में भगवान जमराज खड़े हैं आप उनको पडाम कर रहा है कि भगवन आप अपने कार्ज में रत रहें लेकिन मेरे परिवार में कोई अकाल मृत्यू नहीं हो कोई दुखत मृत्यू नहीं हो सारी मृत्यू में आनंद हो आनंद के साथ ही सभी लोग मृत्यू लोग में आपके साथ हैं ऐसे ही स्थिति में आप सब को ले जाएं ये मेरी प्रार्थना है आप से साल में एक ही बार आप से मौका मिलता है प्रार्थना करने का ओई प्रार्थना आज में कर रहा हूं मेरी प्रार्थना सुलो भगवान बिद्ध लोग करता है और दीपक जला करके कहावत ऐसी है कि दीपक जला करके सीधे आप घर चलेजे लोटके नहीं देखना चाहिए एक, दूसरा चीज ये ऐसे जगह जलाना चाहिए जो घर से बाहर हो थोड़ा सा दूर आपके परकोटे के अंदर में भी हो सकता है लेकिन आप जहाँ दीपक जला दिए फिर उहाँ पर हल चल नहीं होना चाहिए उहाँ पर आवापिस चाहिए नहीं ये सब है अब देखे कुछ होती है जो एक सास्त्री नियम होता है एक नियम होता है जो बिभारिक और लौकिक नियम के अंदर में आ जाता है मैं नहीं जानता कितना सत्य है और कितना सत्य है लेकिन ये परंपरा हमारे पिता जी बाबा जी के समय से चली आ रही है मैं इस परंपरा को निवाता हूँ तो ये जो सिति बन जाती है सभी लोग परिशान रहते हैं, जो लोग जानता है कि क्या होने वाला है? già तो होने वाले में सबसे कश्ट उन्हीं को होना है, जो धनुरासी के हैं और मूल लक्षतर जिनका है, और केतु केत ही लक्षतर मैं जिनका जन्म है, अब इसमें जिजी बर्गी करन करेंगे तो मैं उसमें बता तूंगा अभी तो सिर्फ उसी पॉइंट पर मैं बात नहीं कर सकता सिर्फ आप इसने ध्यान देजी कि चार दिन का जो समय है जो मैं आपको बोल रहा हूं एक्शली पाश दिन हो गया पचीश चबिस सत्थाइस अठाइस और उन्तिस ट्विंटिनैट या अख्रवाज कर चौप भी इसे ही आता है कोई ऐसा चीज नहीं है जिसमें दो नंबरिक कारवार नहीं होता है तो यह फाइब डेज में क्या नक्षत्र है आपके हिसाब से और वह आपका क्या है संपत्वीपत्थ शेमा प्रतियारी से अधक बादक क्या पढ़ता है उसके हिसाब से नोट कर लिए अपने डायरी में एंड प्लाइनिट करन की जिए आप बच्चों के साथ जा रहे हो कहीं भी तो प्लाइनिंग बहुत जरूरी है कारण के बहुत कुछ एक सबस्तों सरीर जहल लेता है नाजुक सरीर नहीं जहल पाता है तो प्रोगाम ऐसा कीजिए कि मैं तो बैफकूफ हो कि ऐसा बात कर रहा हो कि घर में रहिए बाहर मत निकलिए संबब नहीं है इस नौट ए प्रैक्टिकल स्टेप लिकिन साब्धान रहने की बात है शरीर से मन से मनसा वाचा काया जो भी समझ लीजिया तो वो मैं वो बताने के लिए था उस दिन भी कभी कभी दिमाग में बहुत सारी चीज उमरती रहती है तो बाग जाता हूँ मैं कहां बोल रहों कहां चला जाता हूँ कभी कभी ऐसा होता है और आप लोग का जो कहना हो भी सटीक है लेकिन यह चीज ही है ऐसा नहीं है कि यह कल्पना और इसमें मन जदिया भीतर डोगे तो आप ट्रांस में चले जाते हो अब इसी दिन धनूल आसी से नाइन्थ होस में सूरज हैं और यह सूरज लगन में आ गया है धनूरासी में आ गया है तो सूरज माने आत्मा यहां पर सूरज माने भगवान भी आपके परस्नल गौड अधा पर्टिकलर डे और फोर फाइब डेस तो तो सूरज पाँच नंबर मतलब सूरज सूरज माने भगवान तातकालिक भगवान उस समय वो पाँच दिनों के लिए जो भगवान है तातकालिक गौड अब यह जो गौड है यह कौन है यह धनूरासी में है सूरज जो है यह धनूरासी में आ गया धनूरासी गुरू ओन करता है धनूरासी का मतलब होता है गुरू धनू में मूलतरकोन है तो गुरू is equal to 90% of the age यह मूलतरकोन को 75% बोलता है 75% is equivalent to 90% of our age 120 साल का जो मनुस्य का age है 120 वर्स नौ महिना age है human being का तो यह 90% है तो गुरू 90% हो गए तो भगवान विश्णू 90% हो के जो सर्वस्रेस्ट हैं तो यह भगवान विश्णू स्वेम हो गए सेम भगवान विश्णू अब इनका वर्शिप करना है इनको पूजा करना है यह पूजा हो तो सबका कल्यान हो आप किसी धर्म को मानने वाले हो सैभ हो या वैश्णू हो आप भगवान क्रिश्ण को मानते है या स्वेम विश्णू को मानते है या भगवान राम को मानते है या निस्व को मानते है आप भगवान के बारह अवतार में से दशावतार में से, जो भी आप मानते हों, आप इनको पोज लिजाए, मान लिए आप विश्णु को मानते ही नहीं है, शिप को मानते हैं, तब भी मेरा रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ करके, पहुच दिन के लिए तो मान लिजे, भगवान भगवान है, किसी भी धर्म के भग भगवान ही है, यह ही है, वही इश्वर, इश्वर अल्ला ते रोला हूँ, तो यहाँ पर भगवान विश्णु को जिदि आप प्रेयर करते हैं, तो आपकी बहुत सारी समुझे आए, और भय, भय खतम हो जाएगा आपका, शोर, शोर तो शोर, और जो लोग साक्षात सूरज को रोज पूजा करते हैं, यह साक्षात भगवान वही हैं, अभी, कलजुग में वो दृष्य भगवान जो है, जो आपसे दिखाई दे रहे हैं, वो भगवान सूरज ही हैं, तो जो लोग भगवान सूरज को पड़ाम कर करते हूं यही सुर्ज शहतरांसो तेजो रासी जगत-पते अनुकंपया माम भक्त्या स्विकार पढ़ामं दिवा करह यह जो अरग देते हैं गरहान और घम दिवा करह सुवे साम सेटिंग सन उनको भी परणाम कीजे राइजिंग सन उनको भी परणाम कीजे जो लोग सिर्फ सूर्ज वगवान की पोजा करते हैं उनके लिए भी बोल रहा हूं तो यह इस्थिती जो थोड़ी सी डिफिकल्ट है आप देखें यहां से लेकिए अगले 26 तारिक या 27 तारिक तक का जो अमवश्या टू अमवश्या है मैंने इसको अनलाइज करके रखा तो दिमाग में बहुत सारी बात थी तो 11 लिखते हैं लिखते हैं हमको 12 लिखना चाहिए था हमने 11 ही लिख दिया था इस तरके स्थितिया जाती है जब दुमाग ओवर्लोडेड हो जाता है और चिंता में मैं भी पड़ा हुआ था अब यह देखिए कि जदी किसी का कन्यारासी है तो कन्यारासी वालों के लिए एक दो तीन चार चौथा घर पड़ गया तो सुख की हानी हो सकती है आपके घर में बयो बृद्ध कोई भी हो मातरी पक्ट से उनकी हानी हो सकती है नवकरी कर रहे हो आप तो यह जो सीचवेसं थीन अस्टक ग्रही और अस्टक ग्रही भोने से त्पिर हला होने लगया च्छैगरी और दो और ग्रहों का प्रवाब है वो और सूरज ग्रहन अमावश्या ये सारा चीज मिल करके जो मीन रासी में जितने लोग है और नौकरी कर रहा है आपको नौकरी छोड़ने छोड़ने की इस्तिती हो जाएगी या आप अपने जॉब में एड्जस्ट करते करत हो जाओ गया लगया कि इसे बहतर था छोड़ देते हैं बेक मांग लोगा है लकिन ये नौकरी नहीं करोंगा इतना पानित हो के कोई जीता है गया इस तरह की बात आ जाएगी तो वो थोड़ी सी बात ही क्लेरिफाइग करने के लिए मैं सोचा था बता दू जो लोग अपन रहे हैं उसमें भी आप अस्ठक वर्थ देख सकते हैं तो जदी आपके चंद्रमा का बल कम है और आपके लगन का बल कम है और अस्ठम भाव का लगने जो हैं उनका बल कम है तो आपको साब्धान रहने की बहुत जरूरत है सिर्फ लगन का बल कम है तब भी आप बिमार तो घर में तुम जगडा मार पीठें तेन बहुत तरह की सिच्वेशन बन जाएगी सेवन्थ होस में है तो बस कोट में जाकर करके डैवोर्स लेनी की बात आ जाएगी आपसी दोंदे इतना बन जाएगा जो जीरो की उपर में हंडेड होगा कोईच नहीं होगा मैं बोलना हूँ तीन चार दिन को अब सब नौर्मल हो जाएगा तो ये एक इस तरह का जो प्राकृतिक उत्पात और मांसिक उत्पात सबके इस्तिती बनी हुई है धैरज धर करके धीरज को धर करके भगवान विश्णु के साथ या जो भी आपके इस्ट देव है मैं इस्ट देव की बात बोलता हूँ इस्ट देव इस रिप्रजेंटेड बाई नाइन्थ लॉड आपको एनेलेसिस करना होगा नाइन्थ लॉड गुरू नाइन्थ लॉड जी गुरू है तब भी कभी कभी वो शिप को रिप्रजेंट कर देते हैं हरी हर सरूप है हमने कहा ला तो कभी कभी जो नाइन्थ लॉड है जो मंगल भी है तो वो भी शिप को रिप्रजेंट कर देते हैं So you have to analyze everything. इतना आप ध्यान रखें तो वो समय बिल्कुल ठीक ठाक चला जाएगा. आज संच्छेप में यहीं तक. सोच रहा हूं कि अभी जनवरी में 23 जनवरी को सनी आगे बढ़ेंगे, मकर में आएंगे. तो यह जो मीच का जो समय है, इसमें गुरू जब पुनरवर्शु में जा रहा है, जनवरी में ही जा रहा है, तो गुरू का ब्रिश्चिक रासी में, या सौरी, गुरू का पुनरवर्शु में क्या रिजल्ट होगा गुरू के, गुरू का अपने नक्षत्र में क्या फल चाहता हूं में भी कल या परसों से में यही पकड़ूंगा या आप कुछ सलाह देंगे देखे जो लोग दसांतर दसा ये सब के बारे में बोलते हैं बोलने के लिए सर्जी आसान नहीं है बहुत कठी नहीं है और इतने सारे रूल है उसकी बिसे में लेकर मैं कुछ भी बोलूंगा न तो ये मेरे मूँ से थोड़ी से बात निकल जाती है तो देखे कितना कमेंट्स आ जाते हैं मैंने कहा था ना परसो तरसो जो आया था तो कहा था कि बर्फबारी होगी तो अमेरिका हिल गये वेस्टन कर्टिजी स्वेटिजर लाइंड हिल गया इंडिया का उत्री भाग हिल गया बर्फबारी से सिति नाजुक है आज भी वर्सा और बरहबारी सूरज इसमें भी तीक हैं अगनी कांट रोका नहीं हैं जो एक साल से चल रहा है एक अच्छी ख़बर दे सकता हूं मैं आपको यह बर्स बीतने को है इस बर्स का अबसान बहुत ही समीप है एक महने के बाद और हम लोग अभी एकोनामी एकोनामी मुल्यन हो रहा है मुद्रक है, सारी संकेत है, डाउन फॉल हो रही है, रिसीशन हो रही है, मंदी आ रही है, सब बहुत सारी बात हम लोग सोच रहे हैं, सही है, लेकिन ग्रहों की भासा के हिसाब से मैं कहता हूँ कि 2020 में भारत वर्स को उतना जहलना नहीं पड़ेगा, दूसरी विस्वे के दे दर्वे होकर के ब्यापार करें, कुछ नहीं बिगड़ेगा, कुछ नहीं बिगड़ेगा, कुछ नहीं बिगड़ेगा, ये मिस्टर जी की गैरेंटी है, लेकिन इस बीच में दो तीन बार धार्मी कुनमाद के कारण जगड़े हो सकते हैं, उसमें कुछ जिंजट होगा, और कुछ ऐसी बात होंगी दो रास्टों के कारण वेपार थोड़ा सा बीच में रुकेगा, वो ज्यादा नहीं, एक देट, दो मेने की बात है. But the overall, the economy of India is going to grow. So, आज यहीं तक इतिसुहम, तेहन दो, निनाग जोहर.